आज हम आपको बनाना सिखाएंगे पहाड़ी पणीर यह पहाड़ी पनीर जो होता है पहाड़ पे जो लोग होते हैं वह सुखे मसालों का इस्तेमाज बहुत कम करते हैं साफ़त मसावे लेते हैं और उसको कौipsy अल्का सा ऐ्ल में फ्राई करने के बाद पीशते हैं क्योंकि वहाँ काफी ठंड होती है तो उसमें फैट कंटेंगर उनको थोड़ा ज्यादा चाड़ी होता है तो दीखें बनाना चुरू करते हैं पहाडी तुम्हें सबसे पहले गैस्वान करते है इसके बाद थोड़ा सा तेल काफी थोड़ा लेना आधा चम्मच में करी हमेश एक इंच के करीड ब्लेक कार्डबुन बड़ी लाइची ये मोटी लाइची इसको आप खोल के डालें तक यह अच्छी दरेंसे प्राई हो जाए इसके साथ बेली एक पत्ता लाल मिट्च यह आप जितना तीना पसंद करते हैं उसके साब से एक छोटी लाइची इसके अंदर साथ में आधा चमच साबुक करिया है कि एक मसाले जल्दे नियुक्त करेंगे अब इसमें डालेंगे हम तक परिवन दस पली लसन की गालिक 10 गोप्स गालिक इसके अंदर इसके बाद डालेंगे इसमें आधा इंच अग्रक इसके बाद इसमें डालेंगे हम एक मीडियम साइज अनियन प्यास कि इसको पूरी दरह से नहीं पकाना है हमें अब अब सब्सक्राइब करेंगे और इसके हम इसना मसाला को फगने देते हैं हम इसको फोड़ा सा ज्यादा पका रहे हैं ताकि इसका बुना हुआ फ्लेवर जो आता है बहुत अच्छा लगता है आप चाहें तो कम पका कर भी करा सकते हैं क्योंकि बाद में इसको पकना है तो ज्यादा पका लेंगे तो ज्यादा अच्छा फिवर आएगा इसमें डालेंगे हम सुखे मसाली जिसमें सबसे पहले डाले आप अधा चमच हल्दी गैस बंद करने के बाद इसलिए डालना भूरूरी होता है क्योंकि ये ज क्रश्मीजी मिर्च इसके बाद एक चमच धन्या पाउडर एक बार इसको तौस कर लें ताकि जो मरेट इसे हुए मसाले हैं वो भी हलके से पक जाए उट्टेल के साथ हमें फ्लेवर आजाए और उसके पार इसको ठंडा होने देंगे इसको ठंडा करने के बाद हम इसको प तो हमारा पहाडी मसाला तेयार हो गया इसको हमने पीस किया है सबसे पहले कैस चलू करेंगे इसके बाद तेल करीबन एक चमच रिफाइं डोल तेल गरम हो गया है अब हम इस में डालेंगे एक मीडियम साइज अनियन अब हमें अनियन को अच्छी तर ऐसे पकाना है इसको लाइक ब्राउन करना है तो स्कर लेते हैं प्यास जो है आपकी इवन ली कुख हो नी तो नीचे-नीचे की कुख हो जाएगी ब्राउन हो जाएगी और उपर कच्ची रहे जाएगी पहाड़ी मसाला बनाया है जाएगी तो बहुत ज्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने हाथ को उस्तों करके रखा था अपने मसाले के उत्मा पकाना है कि तेल चूटे जाएग वैसे बहुत जल्दी तेल चूटेगा तो बस इसको पकाना है आप चाहें तो इसको थोड़ी देर के लिए कि मसाले अच्छी तरह से पक जाएं लिए हमेशा याद रखें जब भी किसी भी चीज को आप ड़क के छोड़ें तो गैस जूली करें ताकि मसाले जले चलिए हम इसको ड़क देते हैं और 30 से एक मिट बाद हम इसको देखते हैं क्या हाल है हमारे मसाले का अब आप सकते हैं हमारे मसाले अच्छी तरह से पक गए हैं मसालों ने तेल छोड़ दिया है तो हम इसमें एड़ करेंगे 200 ग्राम पनीर क्यूब्स में कटा हुआ कोटेज चीज और अब इसको बहुत आराम से हैंडल करना है धीरे-धीरे ताकि पनीर तूटे नहीं और मसाला उसमें चारों तरफ लग जाए तो दीरे-धीरे चला के पका लें थोड़ा और अब हम इसमें डालेंगे नमक नमक स्वादा नुस्व हमेशा याद रखें आपने प्यास के टाइम पर एक चुटकी नमक डाला हुआ है तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी तक्रीबन तक्रीबन तीन से चार चम्मच और इसको मिक्स कर देंगे और इसके बाद इसको डग कर तक्रीबन दो मिनिट लिए छोड़ दें ताकि सारे मसाले पनीर में समा ज़ए दिनी आज पे और दो मिनिट बाद आपका पहाड़ी पनीर मसाला तया है तक्रीबन दो मिनिट हो चुके हैं देखें हमारा पनीर पू अब हम इसको सब करते हैं थोड़ा से इसको गानिश करने के लिए इनीशियल गानिशिंग के लिए धनियापत्ती डाल देते हैं कि यह थोड़ा फ्रेश लिवर दे देगा इसको और इसको सब करते हैं आप चाहे तो खोड़ी से टमाटर भी डाल सकते हैं इसका गानेशिंग के लिए खुबसूर दिखेगा कलर और अदर्वाइस हमारा पनीर पहाडी मसाला तेजार है जरूरूर रहे करना बहुत अच्छी बहुत केस्टी दिश है झाल